दोस्तों, आज हम बात करेंगे इंग्लैंड वर्सेस पाकिस्तान के बीच में जो T20 world cup का फाइनल मैच खेला जाएगा। बात करेंगे दोनों ही टीमों की प्लेइंग इलेवन की और मैं आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड्स भी बताने वाला हूं। जब दोनों ही टीमें एक दूसरे के अगेंस्ट खेलती हैं तो कौन से प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, साथ में इस ग्राउंड पे कौन से प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, सारे इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड्स मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा, आपको ही फायदा होने वाला है। मैच वेन्यू की बात करें तो ये मैच मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में खेला जाएगा। इंडिया में आप इस मैच को डेढ़ बजे से लाइव देख सकते हो। चलिए पिच रिपोर्ट की बात करते हैं। दोस्तों, ये जो पिच है बैलेंस पिच है, लेकिन इस पिच के बारे में बताया जाता है यहाँ पे फास्ट गेंदबाजों को पेस और बाउंस अच्छा मिलता है, जिसकी वजह से उनको अच्छी खासी हेल्प मिलती है, लेकिन स्पिन गेंदबाजों को उतनी हेल्प नहीं मिलती है। इसलिए जो भी टीम यहाँ पे टॉस जीतती है वो पहले बॉलिंग करना पसंद करती है, क्योंकि सेकेंड इनिंग में बैटिंग करना थोड़ा ईजी होता है। इस ग्राउंड पे जो लास्ट के तीन टी ट्वेंटी मैचेस खेले गए उनका आप रिजल्ट देख सकते हो, कितना क्या स्कोर बन रहा है और कितने क्या विकेट्स गिर रहे हैं। इस ग्राउंड पे जो टोटल टी ट्वेंटी मैचेस खेले गए वो सत्रह खेले गए, जिसमें से फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने सात मैच जीते और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने दस मैच जीते हैं। यहाँ का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 146 रन का, हाईएस्ट स्कोर इंडिया ने बनाया, लोएस्ट स्कोर भी इंडिया का है। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो दोस्तों डेढ़ सौ से कम का स्कोर नौ बार बना है और 190 से ज़्यादा का स्कोर यहाँ पे एक बार भी नहीं बना है। आपको क्या लगता है इस मैच में कितना क्या स्कोर बनेगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा। हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो दोनों ही टीमों ने आपस में अभी तक 27 मैच खेले, जिसमें से इंग्लैंड ने 17 जीते, पाकिस्तान ने 9 जीते और एक मैच टाई रहा है। साथ में रिसेंट फॉर्म की बात करें, दोनों ही टीमें अपने तीनों ही मैचेस जीत कर आ रही हैं लास्ट के। साथ में दोस्तों पाकिस्तान की तरफ से इस वर्ल्ड कप में सबसे ज्यादा रन किस प्लेयर ने बनाए तो दोस्तों मोहम्मद रिजवान ने बनाए, 160 रन किए। इनके बाद शान मसूद का नाम आता है, फिर इफ्तिकार अहमद है एंड लास्ट में बाबर आजम आते हैं फोर्थ नंबर पे। बॉलिंग में देखें तो दोस्तों इस वर्ल्ड कप में पाकिस्तान की तरफ से सबसे ज्यादा विकेट्स अफरीदी ने निकाले, इन्होंने 10 निकाले। फिर गए शादाब खान का आता है, इन्होंने भी 10 विकेटें निकाले। फिर वसीम है 7 विकेट निकाले और हारिस रऊफ आते हैं। फिर गाइस इंग्लैंड की तरफ से बात कर लेते हैं, सबसे ज्यादा रन किसने बनाए तो एलेक्स हेल्स ने बनाए, इन्होंने 211 रन किए। फिर जॉस बटलर आते हैं, बेन स्टोक्स आएंगे, डेविड मलान आते हैं। विकेट्स की बात कर ले तो सैम करन का नाम आता है, इन्होंने 10 विकेट निकाले। मार्क वुड है, इन्होंने 9 विकेट निकाले। बेन स्टोक्स और गाइस क्रिस वोक्स ने भी 5 विकेट निकाले हैं। दोस्तों इंग्लैंड की प्लेइंग 11 की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको दो चेंजेस होते हुए नजर आ सकते हैं। फिलिप साल्ट की जगह डेविड मलान खेल सकते हैं और दोस्तों क्रिस जॉर्डन की जगह मार्क वुड इस मैच में खेल सकते हैं। दोनों के मैं आपको रिकॉर्ड्स दिखा दूंगा तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, जो भी प्लेयर खेलेगा तो उसके रिकॉर्ड्स आपको ऑलरेडी पहले से पता होंगे।
दोस्तों जॉस बटलर ने लास्ट मैच में 80 रन की शानदार इनिंग खेली थी। साथ में पाकिस्तान के खिलाफ इन्होंने 8 मैच खेले जिसमें 148 रन किए और इस ग्राउंड पे 3 मैच खेले जिसमें अड़सठ रन बनाए हैं। अच्छा परफॉर्मेंस ज़्यादा नहीं है। एलेक्स हेल्स की बात करते हैं, लास्ट मैच में छियासी रन की नाबाद शानदार इनिंग खेली है। साथ में पाकिस्तान के खिलाफ 9 मैच खेले जिसमें एक सौ छियासी रन किए। इस ग्राउंड पे 3 मैच खेले जिसमें मात्र 26 रन बना पाए। इस ग्राउंड पे परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है दोनों ही ओपनर्स का आप देखोगे। साथ में फिलिप साल्ट की बात करते हैं, लास्ट में जो बैटिंग नहीं आई और उससे पहले का परफॉर्मेंस आप यहाँ पे देख सकते हो। पाकिस्तान के खिलाफ 7 मैच खेले जिसमें एक सौ सड़सठ रन इन्होंने बनाए हैं। बेन स्टोक्स की बात करें, लास्ट में जो बॉलिंग करी थी पर विकेट नहीं मिला था। पाकिस्तान के खिलाफ एक मैच खेला जिसमें 4 रन किए, बॉलिंग भी करी थी पर विकेट नहीं मिला है। इस ग्राउंड पर दोस्तों एक मैच खेला जिसमें 6 रन किए और एक विकेट निकाला है इन्होंने। इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है। साथ में हैरी ब्रॉक की बात करें, लास्ट में बैटिंग नहीं आई है और उससे पिछले आप मैचेस का परफॉर्मेंस इनका देख सकते हो। पाकिस्तान के खिलाफ 7 मैचेस में 238 किए, इस ग्राउंड पे एक मैच खेला जिसमें 18 रन किए। लैम लिविंगस्टन की बात करते हैं, लास्ट में बॉलिंग ठीक ठाक करी थी पर विकेट नहीं मिला था। साथ में पाकिस्तान के खिलाफ 3 मैच खेले जिसमें एक सौ सैंतालीस किए पर विकेट नहीं मिला है। जी हाँ दोस्तों, इस ग्राउंड पे एक मैच खेला है जिसमें एक किया, नॉट आउट रहे, लेकिन 3 विकेट निकाले। जी हाँ दोस्तों, ये देखने वाली बात है। मोइन अली की बात करें, लास्ट मैच में देखोगे तो थोड़ी बहुत बॉलिंग करी थी पर विकेट नहीं मिला। साथ में यहाँ पे बात कर लेते हैं, पाकिस्तान के खिलाफ इन्होंने 16 मैचेस खेले जिसमें दो सौ तिरसठ रन किए। जी हाँ दोस्तों, साथ ही में आप देखो 7 विकेट भी निकाले और इस ग्राउंड पे एक मैच खेला है जिसमें 24 नॉट आउट किए हैं। दोस्तों मोइन अली का जो ये वाले मैच का परफॉर्मेंस है, ये दोस्तों इनके श्रीलंका के खिलाफ वाले मैच का परफॉर्मेंस है, क्योंकि इंडिया वाले मैच में इनको बैटिंग और बॉलिंग नहीं मिली थी। सैम करन की बात करते हैं, लास्ट में जो विकेट नहीं मिला है। साथ में दोस्तों पाकिस्तान के खिलाफ 6 मैचेस खेले जिसमें 27 किए, 7 विकेट भी निकाले और गाइस इस ग्राउंड पे भी इन्होंने 2 विकेट निकाले हैं। क्रिस वॉक्स की बात करते हैं, लास्ट में जो एक विकेट निकाला है, साथ में पाकिस्तान के खिलाफ भी 7 विकेट निकाल चुके हैं और इस ग्राउंड पे भी इन्होंने एक विकेट निकाला है। क्रिस जॉर्डन की बात करें, लास्ट में क्या अच्छी बॉलिंग करी थी, 3 विकेट निकाले थे, थोड़े महंगे साबित जरूर हुए थे, 4 ओवर में 43 रन जरूर दिए थे पर 3 विकेट निकाले थे। पाकिस्तान के खिलाफ भी 4 विकेट निकाल चुके और दोस्तों इस ग्राउंड पे केवल एक मैच खेला जिसमें 2 विकेट इन्होंने निकाले हैं। आदिल राशिद की बात करते हैं, लास्ट मैच में एक विकेट निकाला है, पाकिस्तान के खिलाफ 17 विकेट निकाल चुके हैं पर इस ग्राउंड पे इनको विकेट नहीं मिला है। साथ में दोस्तों ये इनके बेंच प्लेयर, अगर मार्क वुड खेलते हैं तो इनका परफॉर्मेंस देख लीजिए, लास्ट मैच में 3 विकेट इन्होंने भी निकाले हैं। साथ में गाइस ये डेविड मलान का परफॉर्मेंस है तो इनका भी आप यहाँ पे देख लीजिएगा।
चलिए अब पाकिस्तान की प्लेइंग इलेवन देखते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हो ये पाकिस्तान की प्लेइंग इलेवन है, मुझे नहीं लगता कोई भी चेंज होने वाला है। चलिए प्लेयर परफॉर्मेंस की बात करते हैं। रिजवान की बात करते हैं, लास्ट मैच सत्तावन रन की इनिंग खेली थी, अच्छी फॉर्म में लौट रहे हैं, लास्ट के दो मैचेस से अच्छा कर रहे हैं। साथ में दोस्तों इंग्लैंड के खिलाफ चौदह मैचेस में पाँच सौ बाईस रन किए, साथ में इस ग्राउंड पे एक मैच खेला जिसमें चार रन बना के जल्दी आउट हो गए थे। बाबर आजम भी लास्ट मैच से अच्छा कर रहे हैं, आप देखो दो मैचेस से थोड़ा ठीक ठाक परफॉर्मेंस है। साथ में इंग्लैंड के खिलाफ पंद्रह मैच में 560 रन किए, इस ग्राउंड पे एक मैच खेला है जिसमें जीरो पे आउट हुए हैं। जी हाँ दोस्तों, साथ में हैरिस की बात करते हैं, जब से दोस्तों मोहम्मद हारिस आए हैं, जब से आप देखोगे तो पाकिस्तान की बैटिंग जो है वो काफ़ी मजबूत नजर आ रही है। दोस्तों आप इनका परफॉर्मेंस देखोगे, जितने भी मैचेस खेले हैं इस वर्ल्ड कप में अच्छा परफॉर्मेंस किया है। पाकिस्तान के खिलाफ केवल एक ही मैच खेला है जिसमें केवल सात रन बना पाए थे। शान मसूद की बात करते हैं, लास्ट में तीन रन बना के नॉट आउट रहे थे। साथ में पाकिस्तान के खिलाफ माफ करिए इंग्लैंड के खिलाफ सात मैचेस खेले जिसमें उन्होंने एक सौ छप्पन किए और इस ग्राउंड पे एक मैच खेला जिसमें बावन किए। जी हाँ दोस्तों, अच्छा परफॉर्मेंस है। इफ्तिकार अहमद की बात करें, लास्ट मैच में नॉट आउट रहे थे। साथ में दोस्तों इंग्लैंड के खिलाफ नौ मैचेस में 107 किए, दो विकेट भी निकाले। इस ग्राउंड पर इन्होंने इक्यावन रन भी बनाए केवल एक मैच में। शादाब खान की बात करें, लास्ट में विकेट लेस रहे थे पर अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं, दो तीन विकेट हर मैच में निकाल लेते हैं। साथ में इंग्लैंड के खिलाफ नौ मैच में साठ रन किए, तेरह विकेट निकाले। इस ग्राउंड पे दोस्तों पांच रन किए एक मैच में। गाइस ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है क्योंकि विकेट भी इनको नहीं मिला, इस ग्राउंड पे केवल एक ही मैच खेला क्योंकि। नवाज की बात करते हैं तो दोस्तों लास्ट में एक विकेट निकाला इन्होंने, साथ में इंग्लैंड के खिलाफ सात मैचेस में पैंतालीस किए, पांच विकेट भी निकाले। इस ग्राउंड पे एक मैच खेला है जिसमें नौ किए, साथ में दो विकेट इन्होंने निकाले। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों वसीम को लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला है, साथ में इन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ चार मैच खेले जिसमें उन्होंने दो विकेट निकाले हैं। नसीम शाह की बात करते हैं, लास्ट मैच में ये भी विकेट लेस रहे थे, पर दोस्तों आप देखोगे तो इंग्लैंड के खिलाफ भी ज़्यादा मैचेस नहीं खेले, केवल एक ही मैच खेला है जिसमें इनको विकेट नहीं मिला है। इस ग्राउंड पे भी एक मैच खेल चुके हैं जिसमें इन्होंने एक विकेट निकाला है। हारिस रऊफ की बात कर लेते हैं, लास्ट मैच में विकेट लेस रहते पर दोस्तों लगभग हर मैच में ही विकेट निकाल रहे हैं, पीछे के आप देखोगे। साथ में इंग्लैंड के खिलाफ 11 मैच में 14 विकेट निकाले, इस ग्राउंड पे भी ये दो विकेट निकाल चुके हैं एक मैच में। फिर गाइस अफरीदी की बात करें, जबरदस्त बॉलिंग कर रहे हैं, आप देखोगे हर मैच में दो तीन विकेट ये हंड्रेड परसेंट निकाल रहे हैं। साथ में इंग्लैंड के खिलाफ सात मैचेस में सात विकेट निकाल चुके हैं, ये इंपॉर्टेंट बॉलर रहने वाले, इनको आप कैप्टन और वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई कर सकते हो। इस ग्राउंड पे एक मैच खेला पर विकेट इनको नहीं मिला है। दोस्तों ये इनके बेंच प्लेयर, मुझे नहीं लगता किसी को भी मौका मिलने वाला है, पर एक बार आप यहाँ पे इनके रिकॉर्ड्स चेक कर लीजिएगा। साथ में हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात कर लेते हैं, जब दोनों ही टीमें एक दूसरे के अगेंस्ट खेलती हैं तो कौन से प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। सबसे पहले रिजवान आते हैं, इन्होंने चौदह मैचेस में 522 रन किए। फिर बाबर आजम आते हैं, इनके बाद शान मसूद हैंगे, हैरी ब्रॉक भी अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, लैम लिविंगस्टन आते हैं क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों करना जानते हैं। गाइस इस ग्राउंड पे कौन से प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो अब वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले शान मसूद आते हैं, एक मैच में बावन रन किए। साथ में इफ्तिकार अहमद का नाम आता है, एक मैच में इक्यावन किए। नवाज आते हैं जिन्होंने एक मैच में दो विकेट निकाले। हारिस रूफ, लैम लिविंगस्टन और गाइस यहाँ पे आप देखोगे सैम करन और मार्क वुड का भी नाम आता है। चलिए अब कैप्टन और वाइस कैप्टन की ऑप्शन देख लेते हैं। तो दोस्तों ये जो सेफ ऑप्शन है ये हमारे स्मॉल लीग के लिए रहेगी, head to head, two member, three member, four member के लिए, जिसमें जॉस बटलर, रिजवान और शादाब खान रहेंगे। रिस्की ऑप्शन की बात कर लेते हैं, ये जीएल के लिए रहने वाले हैं। इसमें आप देखो बाबर, हेल्स, सैम करन, साथ में क्रिस जॉर्डन, बेन स्टोक्स और गाइस यहाँ पे अफरीदी रहने वाले हैं। दोस्तों पहले मैं आपको इस ऐप के बारे में बताना चाहता हूँ। इस ऐप का नाम फैंटेसी अखाड़ा है। ऐप का लिंक और Referral Code मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, आप वहां से इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। साथ में Referral Code का यूज़ करोगे तो आपको यहाँ पे पाँच सौ रुपये का बोनस मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, साथ में आपको कॉइन्स भी मिलते हैं, इन कॉइन्स को आप रियल कैश में कन्वर्ट कर सकते हो। कैसे करोगे इसके ऊपर मैंने फुल वीडियो बना रखी है, उस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। साथ में दोस्तों मेरा जो हाईली इन्वेस्टमेंट रहता है वो दोस्तों यहाँ पर ही रहता है। आप यहाँ से मेरी विनिंग्स और मेरा डिपॉजिट बैलेंस देख के अंदाज़ा लगा ही सकते हो मैं यहाँ पे कितना हाई इन्वेस्टमेंट करता हूँ। दोस्तों मैं यहाँ पे हाई इन्वेस्टमेंट क्यों करता हूँ, क्योंकि यहाँ पे जीतना आसान है, कंपटीशन कम है। एक बार आप ट्राई करके देखो, आपको भी बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। विकेट कीपर सेक्शन की बात करें तो मैंने जॉस बटलर और रिजवान को पिक किया है। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं, हारिस एक अच्छी ऑप्शन है, इनको ट्राई करना चाहते हो कर सकते हो, पर दोस्तों आपको यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन में से किसी को ड्रॉप करना पड़ेगा। चलिए बात करते हैं बैटिंग की। तो यहाँ पे मैंने तीन बैट्समैन पिक किए, हेल्स को रखा है, बाबर आजम को लिया है और शान मसूद को लिया है। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं, इफ्तिकार अहमद को ट्राई कर सकते हो, डेविड मलान खेलते हैं तो इनके साथ जा सकते हो, और नीचे देखोगे तो दोस्तों उतनी अच्छी कोई और ऑप्शन नहीं है। चलिए ऑलराउंडर सेक्शन में चलते हैं। तो यहाँ से मैंने शादाब खान को लिया है, फिर मैंने बेन स्टोक्स को पिक किया, इनके बाद मैंने सैम करन को पिक किया है। ऑप्शन की तरफ चलते हैं, लैम लिविंगस्टन को ट्राई कर सकते हो, नवाज के साथ जा सकते हो, ये दोनों सेफ ऑप्शन है, किसी को भी आप ट्राई कर सकते हो। चलिए बात करते हैं बॉलिंग की। तो यहाँ पे मैंने तीन बॉलर्स लिए। सबसे पहले मैंने अफरीदी को लिया, फिर मैंने हारिस रूफ को पिक किया, एंड इनके बाद आप यहाँ पे देखोगे तो मैंने क्रिस जॉर्डन को पिक किया। अगर ये खेलते हैं तो इनको रखने वाले, अदरवाइज ये नहीं खेलेंगे तो दोस्तों मार्क वुड खेलेंगे, तो हम इनको अपनी टीम में ले लेंगे। चलिए अब कैप्टन और वाइस कैप्टन देख लेते हैं। तो दोस्तों कैप्टन देखोगे मैंने बटलर को बनाया, वाइस कैप्टन मैंने रिजवान को बनाया। ऑप्शन की तरफ चलते हैं तो दोस्तों हेल्स और बाबर आजम दोनों अच्छी ऑप्शन है, किसी को भी ट्राई कर सकते हो। साथ में नीचे देखोगे शादाब खान की भी एक अच्छी ऑप्शन है, इनको ट्राई कर सकते हो। चलिए टीम का प्रीव्यू देख लेते हैं। सो दोस्तों ये हमारी टीम का फाइनल प्रीव्यू। आप इस टीम में जो भी चेंजेस करना चाहते हो आप यहाँ पे कर सकते हो। दोस्तों ये जो टीम रहेगी हमारी, ये टीम हमारी स्मॉल लीग की और ग्रैंड लीग की दोनों की रहने वाली है। इस टीम का यूज मैं स्मॉल लीग में भी करूंगा और ग्रैंड लीग में भी करने वाला हूं। चलिए अब हम अपनी सेकंड टीम देखते हैं।
दोस्तों, इस टीम में मैं ये मान के चल रहा हूँ, अगर इंग्लैंड की टीम पहले बैटिंग करती है और एक बड़ा स्कोर बनाने में कामयाब होती है तो उस कंडीशन में ये चार बैट्समैन हमको कुछ बड़ा स्कोर बना के दे सकते हैं। साथ में सैम करन भी हमको थोड़ा बहुत स्कोर बना के दे सकते हैं। कैप्टन देखो जॉस बटलर को बनाया, वाइस कैप्टन मैंने एलेक्स हेल्स को बनाया। इन दोनों के बीच में अगर बड़ी साझेदारी होती है लास्ट मैच की तरह तो उस हिसाब से ये टीम हमारी काफ़ी अच्छा कर जाएगी। साथ में इस टीम में आपको फिलिप साल्ट देखने को मिलने वाले, अगर ये खेलते तो ये हमारी टीम में रहने वाले, अदरवाइज डेविड मलान को हम अपनी टीम में ले लेंगे अगर वो खेलेंगे तो। चलिए अब हम अपनी तीसरी टीम देखते हैं। दोस्तों, इस टीम को मैंने पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया। अगर पाकिस्तान की टीम पहले बैटिंग करती है और एक बड़ा स्कोर बनाने में कामयाब होती है तो उस कंडीशन में आप देखोगे तो ये चार बैट्समैन हमको कुछ बड़ा स्कोर बना के दे सकते हैं। साथ में शादाब खान भी हमको थोड़ा बहुत स्कोर बना के दे सकते हैं। रिजवान को मैंने कैप्टन बनाया, वाइस कैप्टन मैंने बाबर आजम को बनाया। दोस्तों, इन दोनों प्लेयर्स के बीच में अक्सर बड़ी साझेदारी देखने को मिलती है। लास्ट मैच में आपको उसकी झलक भी देखने को मिल गई होगी। अगर ऐसी कंडीशन बनती है तो उस कंडीशन में ये टीम हमारी ग्रैंड लीग में अच्छा कर जाएगी। इस टीम में आपको क्रिस जॉर्डन देखने को मिलने वाले हैं, अगर ये खेलेंगे तो यही रहेंगे। अगर अगर मार्क वुड खेलते हैं और क्रिस जॉर्डन नहीं खेलेंगे तो हम मार्क वुड को अपनी टीम में पिक कर लेंगे। जी हाँ दोस्तों, चलिए अब हम अपनी चौथी टीम देखते हैं। दोस्तों, ये हाई रिस्क की टीम है। इस टीम में मैं ये मान के चल रहा हूँ, अगर इंग्लैंड के दोनों ओपनर्स जल्दी आउट हो जाते हैं तो उस कंडीशन में साल्ट, हैरी ब्रॉक और गाइस बेन स्टोक्स और लैम लिविंगस्टन, इनसे हम उम्मीद करेंगे कि ये हमको कुछ अच्छा स्कोर बना के देंगे। उस कंडीशन में ये टीम हमारी अच्छा करेगी। साथ में कैप्टन देखो शादाब खान को बनाए, क्योंकि इंग्लैंड की टीम स्पिन गेंदबाजी को उतना अच्छा नहीं खेलती है। साथ में इनकी बैटिंग भी आ जाती है, तो दोस्तों ये बैटिंग भी अच्छी खासी करना जानते हैं। वाइस कैप्टन आप देखोगे तो मैंने अफरीदी को बनाया, जबरदस्त बॉलिंग कर रहे हैं, दो तीन विकेट हर मैच में निकाल रहे हैं। अगर ऐसी कंडीशन बनेगी तो उस कंडीशन में ये टीम हमारी ग्रैंड लीग में हमको बहुत अच्छी रैंक दिला जाएगी। चलिए अब हम अपनी पांचवी टीम देखते हैं। दोस्तों, अगर पाकिस्तान के दोनों ओपनर्स जल्दी आउट हो जाते हैं तो उस कंडीशन में हारिस, साथ में शान मसूद, इफ्तिकार अहमद और शादाब खान हमको कुछ स्कोर बना के दे सकते हैं, वो भी अच्छा। साथ ही में कैप्टन देखो मोहम्मद हारिस को बनाए। दोस्तों जब भी इनकी बैटिंग आई अच्छा स्कोर करके गए। अगर इस मैच में जल्दी बैटिंग आ जाती है तो मुझे लगता है कुछ बड़ा स्कोर बना के जा सकते हैं। साथ में वाइस कैप्टन मैंने क्रिस जॉर्डन को बनाया, अगर ये खेलते हैं तो दोस्तों लास्ट मैच में आपने देखा होगा कितनी अच्छी बॉलिंग करी। साथ में इनको टी ट्वेंटी फॉर्मेट का स्पेशलिस्ट भी माना जाता है, क्योंकि डेथ ओवर में बॉलिंग करते हैं, जिसकी वजह से विकेट्स लेने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। लास्ट मैच में भी इन्होंने तीन विकेट निकाले थे। अगर ऐसी कंडीशन बनती है तो उस कंडीशन में ये टीम हमारी ग्रैंड लीग में अच्छा कर जाएगी। चलिए अब हम अपनी छठी टीम देखते हैं। दोस्तों ये हाई रिस्क की टीम है। इस टीम में आपको रिजवान देखने को नहीं मिलेंगे, साथ में बेन स्टोक्स भी आपको देखने को नहीं मिलेंगे। इस टीम में आपको नवाज देखने को मिलने वाले हैं। कैप्टन मैंने बाबर आजम को बनाया, वाइस कैप्टन मैंने अफरीदी को बनाया। आप ट्राई करना चाहते हो क्रिस वॉक्स को भी ट्राई कर सकते हो वाइस कैप्टन के तौर पे। अगर ऐसी कंडीशन कुछ बनती है, अगर जैसे कि रिजवान जल्दी आउट हो जाते हैं तो उस कंडीशन में ये टीम हमारी अच्छा कर जाएगी।
दोस्तों ये हमारी लास्ट मैच की टीम थी, जिसमें आप देखोगे तो कैप्टन मैंने बटलर को बनाया था, वाइस कैप्टन मैंने हेल्स को बनाया था। अगर आप इस टीम में एक दो चेंजेस करते तो आप ग्रैंड लीग पक्का जीत जाते। जी हाँ दोस्तों, और ये हमारी फाइनल टीम्स नहीं है, फाइनल टीम्स आपको टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेंगी। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि टॉस होने के बाद स्मॉल लीग की और ग्रैंड लीग की टीम्स मैं आपको यहाँ पे देता हूँ, तो यहाँ पे जरूर से जुड़ जाएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, मेरी मेहनत पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।